हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए साइंस में क्लास टेंथ में बोर्ड के क्वेश्चन जो आ चुके हैं वो, और मेरे हिसाब से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो, ठीक है। आप अगर इनको अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे तो आपके कम से कम इन्हीं दो वीडियो में से दो पार्ट में मैं बनाऊंगा। आज पार्ट फर्स्ट है और एक और पार्ट सेकंड, दोनों ही पार्ट थोड़े से लेंदी और लंबे होने वाले, लेकिन आप इनको अच्छे से तैयार कर लेते हो तो आपके एटलीस्ट 80 टू 85% तो आप कम से कम स्कोर जरूर करेंगे। इससे ज़्यादा भी आ सकते हैं, लेकिन कम से कम इतना तो जरूर आएगा। तो आप इनको अच्छे से लर्न करें। एक चीज़ मैं यहीं क्लियर कर देता हूँ, मैंने कौन कौन से पेपर लिए हैं। 2018, 2019 का बोर्ड का पेपर, 2020 के बोर्ड का पेपर, और जो आपके इस बार मॉडल पेपर आया वो, और साथ में दो सप्लीमेंट्री पेपर, क्योंकि इससे पहले के जो पेपर है वो तो आपके सिलेबस में है नहीं, तो टोटल सिक्स पेपर जो बोर्ड की तरफ से, उसके अलावा मेरे को जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगते हैं वो, और कुछ जो चैप्टर है मैंने उसके क्या बनाए हैं, शॉर्ट शॉर्ट में से समरी टाइप बनाई है, वो आपको अच्छे से तैयार करनी है। ये आज के वीडियो में अपन को कुछ क्वेश्चन मैं आपको नहीं कराऊंगा, जैसे न्यूमेरिकल नहीं है, एक अपने सिक्स चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन थोड़े कम है, और एक सेकंड चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन है, नहीं कराए मैंने इस वाले पार्ट में, और लॉन्ग क्वेश्चन नहीं है, बाकी सारे क्वेश्चन करवाएं, बाकी के जो भी है आपके रिमेनिंग रहेंगे वो आपको सेकंड पार्ट में प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपन। तो देखो सबसे पहले ये अपने चैप्टर फर्स्ट का है, बीच बीच में मैं आपको ऐसे ही चार्ट करवाता रहूंगा। तो चैप्टर फर्स्ट में देखो, एक तो अपन को याद रख लेना है विटामिन। विटामिन कौन कौन से होता है? A retinol, night blindness, B one thiamine, beri beri, B two riboflavin जिसे राइबोफ्लेविनोसिस हो जाता है, बी थ्री नियासिन जिसे क्या होता है पेलेग्रा डिजीज हो जाती है, सी कौन सा कहलाता है एस्कॉर्बिक एसिड, इससे स्कर्वी हो जाता है, और डी कैल्सीफेरोल, इससे रिकेट्स। मिनरल्स में अपन को दो लर्न करने हैं, एफ ई और आई। एफ ई से हीमोग्लोबिन बनता है और हीमोग्लोबिन के बनने के लिए रिक्वायर्ड होता है, डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज हो जाती है एनीमिया। आई से अपन को, आयोडीन से अपन को याद रखना है कि थायराइड ग्लैंड की एक्टिविटी के लिए जरूरी होता है, और इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज होती है गोइटर। एक बीएमआई याद रखना है, बॉडी मास इंडेक्स, और ये बॉडी मास इंडेक्स जो होता है वो ओबेसिटी को मेजर करने के लिए यूज किया जाता है। अगर 25 टू 30 किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर आता है तो प्री ओबेसिटी है, और इससे ज़्यादा आ जाए तो वो ओबेसिटी होगी। ब्लड प्रेशर के बारे में अपन को एक तो ये याद रखना है कि स्टीफन हेल्स जो थे फर्स्ट पर्सन थे कैपलान जो था उन्होंने डिफाइन किया था। ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120 टू 80, 120 होता है सिस्टोलिक और 80 क्या होता है? डायस्टोलिक प्रेशर। 120 से ज़्यादा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? 120 और 80 इनसे लेकर अपने देखो 120 वाली रीडिंग 140 तक चलेगी, 80 वाली 90 तक चलेगी, इससे ऊपर जाएंगे तो हाई ब्लड प्रेशर। अगर 120 वाली रीडिंग 100 या 110 से कम हो जाए, 80 वाली रीडिंग 70 से कम हो जाए तो लो ब्लड प्रेशर। एक कौन से इंस्ट्रूमेंट से इसे मेजर कर सकते हैं, तो कौन से से कर पाते हैं अपन? स्फिग्मोमैनोमीटर से। कौन से से कर पाएंगे? स्फिग्मोमैनोमीटर से, ठीक है। ये अपने मेमोमीटर नहीं है, मैनोमीटर है, ठीक है। इससे अपन क्या कर सकते हैं? ब्लड प्रेशर मेजर कर सकते हैं। एक इंटॉक्सिकेंट के बारे में अपन को देखो डिजीज ज्यादा पूछी जाती है, तो गुटखा से कौन सी डिजीज होती है? सब म्यूकस फाइब्रोसिस। तंबाकू से लंग और थ्रोट कैंसर होते हैं। अल्कोहल से कौन सी होती है? फैटी लीवर डिजीज। ओपियम से कौन सी होती है अपने इम्यूनिटी क्या होने लगती है कम। एक एलएसडी की फुल फॉर्म याद रखनी है, lysergic acid diethylamide. Misused medicine के नाम पूछे तो दो याद रख लो आप, मॉर्फिन और बुप्रेनॉर्फिन, ठीक है। नॉन ट्रेडिशनल इंटॉक्सिकेंट कौन से हैं, जो अपन जनरली इंटॉक्सिकेंट की तरह परचेस तो नहीं करते लेकिन इनका एडिक्शन हो सकता है, thinner, petrol, marker ink, whitener वगैरह। एडल्ट्रेशन, एडल्ट्रेशन में देखो एक तो सीड ऑफ आर्जीमोन जो होता है और चीप पाम ऑयल जो है मस्टर्ड में मिलाया जाता है, ब्रिक पाउडर जो होता है रेड चिली में मिलाया जाता है, लेड क्रोमेट जो है वो टर्मरिक में मिलाया जाता है, सिल्वर नाइट्रेट कॉलीफ्लावर में और फ्रेश अपीयरेंस के लिए कॉपर सल्फेट। आपके जो ये अपनी बुक है क्या कहते हैं स्टूडेंट एडवाइजर, उसमें ये दोनों एक्सचेंज में दे रखे हैं, उल्टे दे रखे हैं, लेकिन बोर्ड में ये दे रखा है तो आप यही लर्न करें, ठीक है। ग्राम और तूर की जो दाल होती है उसमें कंसारी दाल मिलाई जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने और भी आपके शॉर्ट में वो तैयार किए, तो वो भी आपको बीच बीच में करवाता रहूंगा। तो अपन स्टार्ट करते हैं, कुछ बोर्ड के क्वेश्चंस भी देखते हैं। Write the name of enzyme secreted by salivary gland, कौन सी होती है? सेलेवरी एमाइलेज या ptyalin. Write the name of universal donor blood group, कौन सा होता है? O negative. Write the joules unit in one K W H, one K W H में कितने जूल होते हैं? तो three point six into ten to power six joule होते हैं। मनाली सेंचुरी कहाँ पर है? तो हिमाचल प्रदेश में। Write the name of one kharif crop, एक खरीफ क्रॉप का नाम लिखना था तो राइस का लिख सकते हैं, और क्या होता है? Oryza sativa. How many hot spot biodiversity India में, मतलब वर्ल्ड में है सॉरी, तो थर्टी फोर हॉट स्पॉट है। नेक्स्ट है write the name of instrument which is used to measure blood pressure, कौन सा होता है? Sphygmomanometer. Write the name of antibody present in mother's milk, कौन सी होती है? IgA.
कौन सा वैक्सीन लगाया जाता है एरिथ्रोब्लास्टोफिटेलिस को क्योर करने के लिए? RhoGAM. Write the name of hormone secreted by testis, कौन सा होता है? Testosterone. Which harmful substance deposit in blood due to agglutination? Agglutination में क्या होती है? आरबीसी जो होती है वो क्लम्प बना लेती है, झुंड बना लेती है। और ऐसा कब होता है? जब मिसमैच ब्लड ग्रुप चढ़ा देते हैं अपन, ठीक है, और उससे आरबीसी मरने के बाद आरबीसी के डिग्रेड होने से बिलीरुबिन करके एक सब्सटेंस इकट्ठा होता है जो जॉन्डिस क्रिएट कर सकता है, ठीक है। अब बीच बीच में जो इन्फॉर्मेशन दूं उसको भी अच्छे से सुने, ठीक है। ये आपके वीडियो अभी भी काम आएगा, एग्जाम में आपके रिवीजन करने के भी काम आ जाएगा। सिर्फ दो वीडियो में आपकी ऑलमोस्ट पूरी बुक करवा दूंगा। In which state Nagarjuna Sagar sanctuary is situated, तो कहाँ होती है? आंध्र प्रदेश में, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। नेक्स्ट है write the name of one rabi crop. Rabi crop का एक एग्जाम्पल देना है तो क्या हो जाएगा? वीट, ट्रिट्रिकम एस्टिवम। नेक्स्ट है which tree is called biodiesel tree. अच्छा क्वेश्चन है, किससे अपन बायोडीजल की तरह यूज कर सकते हैं? तो जेट्रोपा और करंज, ठीक है। Write the name of family of तंबाकू प्लांट। तंबाकू प्लांट की कौन सी फैमिली होती है? सोलेनेसी। हिंज क्या होते हैं? तो एंटीबॉडी का जब अपन स्ट्रक्चर बनाते हैं तो एंटीबॉडी के स्ट्रक्चर में देखो दो लॉन्ग चेन बनाते हैं, दो शॉर्ट चेन बनाते हैं। ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो दिख रहा है आपको, वो हिंज कहलाता है। और ये फ्लेक्सिबल रीजन होते हैं एंटीबॉडी के, जिसकी वजह से वेरिएबल पोर्शन जो कि ऊपर वाला पोर्शन है वो आसानी से एडजस्ट हो सकता है एंटीजन के स्ट्रक्चर के हिसाब से और फिर उसके साथ कंबाइन हो सकता है। Write the name of disease due to carelessness during blood transfusion. Blood transfusion जो होता है उसके अपन को अगर अपन सही ढंग से ध्यान ना रखें तो कौन कौन सी डिजीज हो सकती है? तो H I V, H T L V, hepatitis B and C और जैकब डिजीज हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट है which teeth are used in tearing and chopping of food? Canine. देखो इसके लिए आपको याद रख लेना है कौन कौन से टीथ होते हैं अपने। एक तो होता है अपने क्या कहते हैं incisor, canine, premolar and molar. और एक इसको अपन को टीथ फॉर्मूला याद रखना है। तो क्या होता है teeth formula? Two one two three upon two one two three, ठीक है। तो टीयरिंग और चॉपिंग के लिए कौन सा होता है? कैनाइन। कटिंग के लिए होता है तो इंसीजर, और ग्राइंडिंग और क्रशिंग के लिए होता है तो प्रीमोलर और molar. Who classify the blood into blood groups? तो कार्ल लैंडस्टीनर ने। Give one example of renewable source of energy, तो कौन सा होता है? सोलर एनर्जी और wind energy. Write the scientific name of coffee, तो क्या होगा? कॉफिया अरेबिका। नेक्स्ट है define genetic diversity. Genetic diversity define करनी है, बहुत बार पूछी जा चुकी है definition. Variation present between different member of same species due to gene is called genetic diversity. जैसे किसी एक पर्टिकुलर चीज की वैरायटी हो, जैसे राइस की जो वैरायटी होती है अलग अलग वो।
नेक्स्ट है अपने which element take part in formation of haemoglobin, तो कौन सा होता है? Iron. Which antibody participate in allergic reaction, तो IgE। Which antigen is found on the surface of red blood corpuscle is addition to A and B. अच्छे से सुने, बोर्ड में आ रखा क्वेश्चन है कि ए और बी के अलावा आरबीसी की सरफेस पे कौन सा एंटीजन होता है, तो आरएच एंटीजन हो सकता है, ठीक है। Write the name of national aquatic animal, कौन सा होता है? गिग्नेटिक डॉल्फिन। आप में से कौन बताएगा कि ये जो है कब अनाउंस हुआ था, जिसको पता हो कमेंट सेक्शन में लिखें। नेक्स्ट है turmeric is obtain from which part of plant, तो किससे ऑब्टेन करते हैं अपन? स्टेम से ऑब्टेन करते हैं। नेक्स्ट देखो एक और चार्ट देखते हैं अपन चैप्टर नंबर थ्री का। जेनेटिक टर्म जो है वो किसने दी थी? बेटसन ने। जीन टर्म किसने दी? जोहानसन ने। हेरिडिटी टर्म किसने दी? हर्बर्ट स्पेंसर ने। मेंडल के बारे में देखो लाइफ हिस्ट्री में एक तो date of birth twenty second July 1822, Silesian village, Hinterdorf उसका क्या था? प्रोविंस या स्टेट था, ऑस्ट्रिया कंट्री का नाम। प्रिस्ट कब बने थे? 1843 में। एक्सपेरिमेंट किस पे किए थे? पाइसम सेटाइवम, जो कि क्या है? गार्डन पी है, ठीक है, कौन सा है? गार्डन पी। और कब से कब तक किए? 1856 से 1863 तक, सेवन इयर्स किए थे। पब्लिश कब किए? 1866 में। किस टाइटल से किए थे? एक्सपेरिमेंट ऑन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन से। किसके सामने किए थे? Brunn society of natural history. Death कब हुई थी? 6 जनवरी 1884 को। सेवन कैरेक्टर कौन से चूज किए थे पी प्लांट के? तो सीड के दो, शेप और कलर, पोड के दो, शेप और कलर, फ्लावर के दो, पोजीशन एंड कलर और लेंथ। बोले तो shape of seed, colour of seed, shape of pod, colour of pod, position of flower, colour of flower और लेंथ। पी प्लांट क्यों सेलेक्ट किया था, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन हो सकता है। Pea plant annual plant, annual part होता है, तो बहुत सारी जनरेशन स्टडी कर सकते हैं। बाइसेक्सुअल होता है, इस वजह से सेल्फ पॉलिनेशन करवा सकते हैं और ई मैस्कुलेशन करवा कर उसे यूनिसेक्सुअल में कन्वर्ट कर सकते हैं, जिससे क्रॉस पॉलिनेशन भी हो जाएगा। और उसमें बहुत सारे कॉन्ट्रास्टिंग करेक्टर होते हैं, जैसे कि ये सेवन कॉन्ट्रास्टिंग करेक्टर थे, ठीक है। नेक्स्ट अपन को फिनोटाइप और जीनोटाइप याद रखना है। फिनोटाइप क्या होता है? बेस्ड ऑन एक्सटर्नल फीचर पे उसको तो कहते हैं फिनोटाइप, उस पे जो रेशियो देते हैं उसे फिनोटाइप रेशियो। जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन पे जो चीज़ बेस्ड होती है उसे कहते हैं जीनोटाइप, और इस पे जो रेशियो होता है जीनोटाइपिक रेशियो। मोनोहाइब्रिड का फिनोटाइप क्या होता है? थ्री रेशियो वन। जीनोटाइप क्या होता है? One two one. Di hybrid का फिनोटाइप क्या होता है? नाइन थ्री थ्री वन, और जीनोटाइप क्या होता है? Twelve twenty four twelve twelve one. Test cross का क्या होता है? One ratio one, one ratio one. तो आपको एग्जाम में पूछे ऐसा कौन सा क्रॉस होता है जिसका फिनोटाइप जीनोटाइप सेम आता है, तो टेस्ट क्रॉस। आउट क्रॉस कौन सा होता है? ऑल डोमिनेंट होता है आउट क्रॉस के अंदर, और जो जीनोटाइप होता है वो वन रेशियो वन आता है।
नेक्स्ट है what are endemic species. Endemic species क्या होती है? तो ऐसी स्पीसीज जो एक पर्टिकुलर एरिया पर ही प्रेजेंट होती है उसे अपन क्या कहते हैं? एंडेमिक स्पीसीज कहते हैं। जैसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लेम्यूर कहाँ की एंडेमिक स्पीसीज है, तो मेडागास्कर। और मेटा स्क्वा ट्री जो होता है वो, अ, स्पेसिफिक वैली ऑफ चाइना में होते हैं। आपको एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकते हैं कि दो एंडेमिक स्पीसीज के एग्जाम्पल दो, तो भी आप ये लिख सकते हैं। नेक्स्ट है which disease is caused by ascorbic acid. तो एस्कॉर्बिक एसिड से कौन सी डिजीज होती है? स्कर्वी। कौन सी हो जाएगी? स्कर्वी। ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड किसको कहते हैं? विटामिन सी को कहते हैं। किसको कहते हैं? विटामिन सी को। How many teeth, how many canines are present. तो देखो अपन ने टीथ फॉर्मूला क्या किया था, two one two three upon two one two three. ठीक है, पहला जो होता है वो इंसीजर, दूसरा कैनाइन, फिर प्री मोलर और फिर मोलर। तो अपन को कैनाइन का पूछ रहा है तो कितने हो गए? वन और वन टू, और इसको कितने से मल्टीप्लाई करने हैं? टू, क्योंकि टिथ फॉर्मूला सिर्फ हाफ का होता है। तो टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितने आ जाएंगे? फोर। तो कैनाइन कितने आ रहे हैं? फोर। यही अपन को मोलर पूछते तो थ्री और थ्री सिक्स, ये थ्री, ये थ्री सिक्स, और टू से मल्टीप्लाई कराते तो कितने आ जाते? ट्वेल्व। तो यहाँ पर फोर आंसर होगा। विच एंटीबॉडी जो होती है वो सबसे पहली बार प्रोड्यूस होती है, तो IgM. Which is the state tree of Rajasthan and write the scientific name. Rajasthan का स्टेट ट्री कौन सा है? तो खेजड़ी जो है वो राजस्थान का स्टेट ट्री है, और साइंटिफिक नाम क्या होता है? प्रोसोपिस साइनेरिया। नेक्स्ट है exoskeleton of coral is formed from which chemical substance. तो किससे बनता है? कैल्शियम कार्बोनेट से। लॉयन टेल, अ, जो मंकी जो होते हैं वो कहाँ पर पाए जाते हैं? वेस्टर्न घाट में, और ये वहाँ की क्या है? एंडेमिक स्पीसीज है। ये भी आपका क्वेश्चन हो सकता है कि वेस्टर्न घाट की एक एंडेमिक स्पीसीज बताओ, तो लॉयन टेल मंकी लिख सकते हैं, या लॉयन टेल मंकी कैसी स्पीसीज है, तो एंडेमिक स्पीसीज है। Which disease is cause by deficiency of calciferol. Calciferol किसे कहते हैं? Vitamin D. कौन सी डिजीज होती है? Rickets. Which R H factor is most important, तो कौन सा होगा? आर एच डी। कौन कौन से होते हैं R H factor? Small C, capital C, capital D, small E, capital E, पांच होते हैं। उसमें से आर एच डी जो होता है सबसे इंपॉर्टेंट होता है। Which blood group is universal recipient blood group, कौन सा होता है? A B positive. Pearl oyster जो होता है वो किस फाइलम से बिलोंग करता है? मोलस्का, जिससे पर्ल या मोती बनता है। Which is the best pearl quality, best pearl कौन सी होती है? लिंगा पर्ल होती है। Which disease is cured by carminic acid obtain from cochineal insect. ये भी क्वेश्चन हो सकता है, कार्मिनिक एसिड कहाँ से ऑब्टेन करते हैं, तो किससे करते हैं? कोचिनॉल इंसेक्ट से करते हैं। कहाँ कहाँ यूज करते हैं? वूफिंग कफ को क्योर करने के लिए और फेस और हेड पे जो नर्व पेन होते हैं उनको दूर करने के लिए।
लेस वैल्यूबल पर्ल जो होते हैं वो कौन सी सीपिया से ऑब्टेन करते हैं, कैसे तरह के पानी में होते हैं? तो जो फ्रेश वाटर में होते हैं वो लेस क्वालिटी के पर्ल देते हैं और जो सी वाटर में होते हैं वो हाई क्वालिटी के पर्ल देते हैं। Write the name and formula of compound used in plastering crack bone. Crack bone को प्लास्टर करने के लिए कौन सा अपन कंपाउंड यूज करते हैं? प्लास्टर ऑफ पेरिस यूज करते हैं, C S O four two S two O, इसका क्या होगा? फॉर्मूला होगा। Write the name of any one insect which act as scavengers. Scavengers क्या होते हैं? जो डेड प्लांट या बॉडी को, एनिमल बॉडी को क्या करते हैं, एकदम साफ कर देते हैं, इसलिए इन्हें सफाई कर्मचारी या स्क्वेंजर्स कहते हैं। कौन कौन से होते हैं? टर्माइट, कॉकरोच वगैरह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने, what is back cross. Back cross क्या होता है? एफ वन जनरेशन का क्रॉस आइदर ऑफ पेरेंट के साथ करवाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? बैक क्रॉस कहते हैं। और ये दो तरह का हो सकता है, टेस्ट क्रॉस जिसमें अपन होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट के साथ एफ वन जनरेशन का कराते हैं, out cross homozygous dominant parent के साथ कराते हैं। हु रीडिस्कवर मेंडलिज्म, मेंडलिज्म की रीडिस्कवरी किसने की थी? तो पहले 1900 में डिस्कवर्ड हुआ था हुगो डी व्रीज जो कि हॉलैंड के थे, कार्ल कोरेंस जो कि जर्मनी के थे, इरिक वॉन सेरमार्क जो कि ऑस्ट्रिया के थे। उन्होंने क्या किया, मेंडल के लॉ को रीडिस्कवर्ड किया। मैग्निफिकेशन क्या होता है? मैग्निफिकेशन होता है साइज ऑफ इमेज और साइज ऑफ ऑब्जेक्ट के रेशियो को मैग्निफिकेशन कहते हैं, एम से डिनोट करते हैं। अगर ये फॉर्मूला मिरर के लिए लिखना है तो मिरर और लेंस दोनों के लिए ये फॉर्मूला तो सेम है, लेकिन v अपॉन यू के फॉर्म में लिखना है तो मिरर के लिए होता है माइनस वी अपॉन यू और लेंस के लिए होता है प्लस वी अपॉन यू. अगर m प्लस का है तो वर्चुअल, m माइनस का है तो रियल। देखो जो न्यूमेरिकल वगैरह है अपन नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, उसमें मैं आपको सारे फॉर्मूले एक साथ लिख दूंगा, ठीक है, और फिर उस पर बेस्ड अपन न्यूमेरिकल भी देख लेंगे। Which substance is use to cure acidity, ऐसा कौन सा सब्सटेंस है जो एसिडिटी को दूर करने के लिए किया जाता है यूज। एसिडिटी क्या होती है? जब HCl ज्यादा सिक्रेट होने लगता है किसके अंदर, स्टमक के अंदर, तो उसे क्या कहते हैं, एसिडिटी। और क्योर के लिए अपन माइल्ड बेस यूज करते हैं जिसे क्या कहते हैं, एंटासिड। तो ये भी आपको पूछ सकते हैं एंटासिड क्या होता है, जो एसिडिटी को दूर करने के लिए यूज करते हैं उन्हें एंटासिड कहते हैं। कौन कौन से सब्सटेंस होते हैं, milk of magnesia, M G O H whole twice और baking soda N A H C O three. What is biodiversity? Biodiversity क्या होती है? तो biodiversity can be defined as variety variability found among the living beings found on earth. ठीक है, कितनी वैरायटी और कितनी वेरिएशंस है उनको क्या कहते हैं, बायोडाइवर्सिटी। ठीक है, तीन लेवल होते हैं इसके, जेनेटिक, स्पीसीज और इकोसिस्टम बायोडाइवर्सिटी। रेसिप्रोकल क्रॉस क्या होता है? तो देखो ए और बी दो प्लांट है, एक एक्सपेरिमेंट में ए को मेल की तरह यूज करता हूँ, बी को फीमेल की तरह, और फिर अगले एक्सपेरिमेंट में ए को फीमेल की तरह बी को मेल की तरह, तो इसे क्या कहेंगे, रेसिप्रोकल क्रॉस।
ब्लीचिंग एक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। देखो C A O C L two calcium oxychloride वापस सुन ले अच्छे से कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड ये ब्लीचिंग पाउडर होता है। ये जो होता है वो सी एल टू रिलीज़ करता रहता है और इसी वजह से इसको वाटर प्योर करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एग्ज़ाम में पूछे वाटर प्योरीफाई करने के लिए कौन सा सब्सटेंस यूज़ करते हैं तो ब्लीचिंग पाउडर। ये जो बीच बीच में क्वेश्चन बता रहा हूँ, इनको भी आप अच्छे से सुन ले। तो यही वजह है कि मैं कह रहा हूँ कि एग्ज़ाम के दिन भी आप वापस रिवीजन के लिए इसे इस्तेमाल कर सकते हैं वीडियो को। जो Cl2 निकलेगी वो H2O के साथ रिएक्ट करके 2HCl और ऑक्सीजन बनाती है। जनरली ऑक्सीजन O2 के फॉर्म में रिलीज़ हो रही है, यहाँ पर O के फॉर्म में, इसे कहते हैं नेसेंट ऑक्सीजन और ये नेसेंट ऑक्सीजन कलर सब्सटेंस से रिएक्ट करती है और इसे कलरलेस करती है, क्योंकि ये कलर उड़ा रही है, इसलिए इसे ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं। पावर की डेफिनेशन लिखनी है तो रेट ऑफ़ वर्क डन क्या कहलाता है? पावर। इसका फॉर्मूला भी नोट कर लीजिए, P इक्वल टू क्या होता है? W upon T। क्या होता है? W upon T। Unit क्या हो जाएगी? इसकी यूनिट हो जाएगी, देखो W की यूनिट होती है जूल और टाइम की यूनिट क्या होती है? सेकंड। जूल अपॉन सेकंड लिख सकते हैं और क्या लिख सकते हैं? वॉट भी लिख सकते हैं, ठीक है। International biodiversity day is celebrated on, international biodiversity day कब मनाया जाता है? तो ट्वेंटी सेकेंड मई को मनाया जाता है। अगर पूछे किस ईयर से मनाना स्टार्ट किया तो 2010 से। देखो बायोडाइवर्सिटी की एक डेफिनेशन अभी पीछे बताई और एक ये भी डेफिनेशन है, और जो आपको बोर्ड में ऐसे पूछी गई थी कि the diversity, asymmetry, ecological complexity found among the biological organism, ये क्या है? तो ये बायोडाइवर्सिटी है। आप ये डेफिनेशन भी लर्न कर लें अच्छे से, ठीक है। नेक्स्ट है ब्लड ट्रांसफ्यूजन कितने तरीके के होते हैं? तो दो तरीके के, एलोजेनिक जिसमें एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ब्लड चढ़ाते हैं, ऑटोजेनिक जिसमें पर्सन में से खुद से ही ब्लड निकाल के पूरा ब्लड या उसका कुछ कंपोनेंट वापस उसी को ही चढ़ा देते हैं, इसको क्या कहते हैं? Autogenic blood transfusion. Write the name of external tectonic forces. External tectonic forces कौन से होते हैं? जो बाहर से दिखते हैं, जिनकी वजह से अर्थ क्रस्ट कम होने लगती है, सॉइल में कन्वर्ट होती है, एक जगह से दूसरी जगह मूव करती है। दो आते हैं इसमें, वेदरिंग फोर्स जिससे सॉइल बनती है, इरोजनल फोर्सेज जिससे सॉइल एक जगह से दूसरी जगह मूव करती है। रिवर इन ओशियन किसे कहते हैं? तो रिवर इन ओशियन कहते हैं ओशियनिक करंट को, और उसकी डेफिनेशन क्या होती है? Continuous certain directional movement of sea water due to difference in the inter temperature density, wind and gravitation. इसे क्या कहते हैं? ओशियनिक करंट भी कहते हैं और इसे रिवर भी कहते हैं। ओशियनिक करंट जो होती है वो कितने तरह की होती है? दो तरह की, हॉट ओशियनिक करंट और कोल्ड ओशियनिक करंट। और ये जब दोनों एक दूसरे से मर्ज होती है तो हरिकेन, टाइफून जैसे क्या होते हैं, मतलब चीजें भी बनती है, ठीक है। ये भी एक क्वेश्चन हो सकता है।
नेक्स्ट देखो अपन एक चार्ट करते हैं किसका, चैप्टर नंबर फोर का। देखो इम्यूनिटी जो होती है, जो मतलब डिजीज से फाइट करने की कैपेसिटी होती है, वो कितने तरह की होती है? इनेंट जो कि बाई बर्थ साथ में आती है, एक्वायर्ड जो अपन बर्थ के बाद में अचीव करते हैं। अब जो इनेंट है वो चार तरह के से होती है। फिजिकल बैरियर जिसमें अपने क्या आती है, स्किन और क्या आता है, म्यूकस, ठीक है, ये अपने फिजिकल बैरियर में। केमिकल बैरियर में क्या आता है अपने लाइसोजाइम जो कि कहाँ होता है, टीयर में, और क्या आता है लैक्टिक एसिड जो कहाँ होता है, वेजाइना में, ठीक है, और क्या आता है एच सी एल, ये अच्छे से लर्न कर लें, एच सी एल जो कहाँ होता है अपने स्टमक में। सेलुलर बैरियर में कौन से आते हैं, अपनी सारी डब्ल्यू बी सी आती है। और साइटोकाइनिन बैरियर में क्या आता है, फीवर, एलर्जी, ये सब किस में आते हैं, इन्फ्लामेशन वगैरह, ठीक है। एक्वायर्ड इम्यूनिटी दो तरह की होती है और ये बर्थ के बाद में एक्वायर की जाती है, एक्टिव और पैसिव। एक्टिव वो होती है जिसमें इम्यून सिस्टम जो होता है वो खुद पार्टिसिपेट करता है और इसमें खुद पार्टिसिपेट नहीं करेगा, रेडीमेड एंटीबॉडी यूज की जाएगी। एंटीबॉडी कितने तरह की होती है, पांच तरह की, गैम्ड से याद रख सकते हैं, IgG, IgA, IgM, IgE, IgD। सबके बारे में जो जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो आगे लिख दिया। आईजीजी के बारे में एक तो पूछ सकते हैं ऐसी कौन सी एंटीबॉडी है जो प्लेसेंटा क्रॉस कर सकती है, मोनोमेरिक होती है और गामा होती है इसलिए आईजीजी। आईजीए क्यों कहते हैं, आईजीए का क्या है, मदर के मिल्क में होती है, डाईमेरिक होती है। अगर पूछे डाईमेरिक एंटीबॉडी कौन सी होती है तो ये एक ही होती है, ए बदले तो अल्फा। एम के बारे में क्वेश्चन क्या पूछ सकते हैं, अभी पीछे आया भी था कि ऐसी कौन सी एंटीबॉडी है जो सबसे पहली बार बनती है, तो आईजीएम। पेंटामेरिक होती है, ये भी एकमात्र ऐसी एंटीबॉडी है जो पेंटामेरिक है, और एम क्या है, म्यू। आईजीई कौन सी होती है जो एलर्जिक रिस्पॉन्स क्रिएट करवाती है, कौन सी सेल पे होती है, मास्ट सेल पे होती है, मोनोमेरिक होती है, और एप्सिलाइन ई का मतलब, और डी मोनोमेरिक डेल्टा, ठीक है। नेक्स्ट है आरबीसी की सरफेस पे कौन कौन से एंटीजन होते हैं, ए और बी। अगर ए है तो ए ब्लड ग्रुप, बी है तो बी ब्लड ग्रुप, दोनों ही नहीं है तो ओ ब्लड ग्रुप, दोनों है तो ए बी ब्लड ग्रुप। उसके बाद में आर एच एंटीजन के बारे में पता लगा जो कि पांच तरीके के होते हैं, C, capital C, capital D, E, capital E, और इसके बेसिस पे है या नहीं है दो तरह के होते हैं, R H positive, R H negative. Blood group की सिग्निफिकेंस क्या है, तो ब्लड ग्रुप की हेल्प से अपन को जब पता चलेंगे तो अपन प्रॉपर ब्लड ट्रांसफ्यूजन कर सकते हैं, पैटर्नल डिस्प्यूट को सॉल्व कर सकते हैं। उसके लिए अपन को क्या करने पड़ेंगे, क्रॉस करवाने पड़ेंगे, वो मैं न्यूमेरिकल के साथ करवा दूंगा। उसके लिए आपको याद रखने, ए ब्लड ग्रुप कैसे हो सकता है, आई ए आई ए या आई ए स्मॉल आई से। बी ब्लड ग्रुप कैसे हो सकता है, I B I B, I B small I से। सी ब्लड ग्रुप कैसे हो सकता है, सी तो होता नहीं है, कौन सा होता है, A B blood group. A B blood group कैसे बनता है, जब आई ए और आई बी एंटीजन होते हैं। और ओ ब्लड ग्रुप कैसे आता है, जब दोनों ही स्मॉल आई हो।
ठीक है, स्मॉल आई जो है वो रिसेसिव करेक्ट, अ, एलील है और आई ए और आई बी जो है वो कौन से है, डोमिनेंट। हर एक चीज को आप अच्छे से सुनेंगे तो जल्दी रिवीजन भी होगा और जल्दी से जल्दी आपको ये लर्न करने में भी हेल्प होंगे। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, इस वीडियो को अच्छे से तैयार करें। आप एग्जाम के समय एक बार फिर वापस इसे सुन लेना। दो पार्ट बनाए जाएंगे, एक पार्ट ये है, एक पार्ट मैं आपको अभी और प्रोवाइड करवा दूंगा। ट्रीटमेंट ऑफ हेरिडिटी डिसऑर्डर जैसे हीमोफीलिया वगैरह, उसके इलाज में भी ब्लड ग्रुप इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है write the name type of coal. Coal carbon की परसेंटेज के बेसिस पे चार होते हैं, एंथ्रासाइट, बिटुमिनी, लिग्निन, लिग्नेनाइट और पीट। सबसे खराब कौन सा होता है? पीट। सबसे अच्छा कौन सा होता है? Anthracite. When and why IUCN establish, तो आईयूसीएन 1948 में एस्टेब्लिश हुआ था और वर्ल्ड वाइड अवेयरनेस फैलाने के लिए किसके टूवर्ड्स में, वाइल्ड लाइफ और वाइल्ड लाइफ को कंजर्व करने के लिए। क्या फुल फॉर्म होती है? International union of conservation of nature. Write the name of first biosphere, कहाँ होता है, कहाँ था? नीलगिरी था 1986 में, कर्नाटक में और केरला में ये मिला करें। Write the name of two biosphere reserve of India. India के कोई भी दो बायोस्फीयर रिजर्व के नाम बताओ, कोई भी बता सकते हैं। एक सुंदरबन वेस्ट बंगाल में, थार कहाँ पे है? राजस्थान में। एक नीलगिरी लिख सकते हैं कर्नाटक केरला में। Write the name of endangered species, कोई इंडेंजर्ड स्पीसीज के बारे में बताना है तो कौन कौन सी है? गोडावन जिसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी कहते हैं, ये राजस्थान का क्या स्टेट बर्ड है। राइनोसोरस और सर्पगंधा, ये दो तो क्या हो गया एनिमल, सर्पगंधा क्या हो गया plant. Write the name of extinct species, तो डायनासोर सब जानते हैं। डोडो किसकी वजह से एक्सटिंक्ट हुआ था? बहुत ज्यादा शिकार होने की वजह से। राइनिया प्लांट, प्लांट के बारे में आपको नहीं पता होगा तो राइनिया प्लांट एक्सटिंक्ट हो चुका है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग क्या होती है? रेन वाटर हार्वेस्टिंग का मतलब होता है जो ग्राउंड वाटर होता है उसको रिचार्ज करने के लिए जो बारिश का पानी होता है उसे इकट्ठा किया जाता है और उससे वो या तो वहाँ इकट्ठा रहेगा या ग्राउंड में चला जाएगा, तो ग्राउंड वाटर में क्या होगा, रिचार्ज हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है two example of irregular wind. Irregular wind के दो एग्जाम्पल साइक्लोन और storm. What is the reason of tide? Tide कब आता है? जब सन और मून एक ही डायरेक्शन में आ जाए और फिर सन और मून के ग्रेविटेशन, जनरली मून के ग्रेविटेशन की वजह से अप टाइड और लो टाइड बनते हैं। कोरल कौन सिक्रेट करता है? तो कोरल जो होते हैं, जो एनिमल सिक्रेट करते हैं वो सिलेंटेरेटा फाइलम के होते हैं और एंथोजुआ क्लास के होते हैं। ठीक है, यहां से अपने शॉर्ट क्वेश्चन स्टार्ट है। देखो जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जो भी आपके बोर्ड में 5 साल के जो मैंने पेपर बताए थे मॉडल पेपर में आ रखे हैं और कुछ मेरी तरफ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो भी करवा चुका हूं। अब शॉर्ट क्वेश्चन करेंगे, लॉन्ग, न्यूमेरिकल और कुछ और जो पीछे रह गए होंगे उन्हें अपन अगले चप-, अगले वीडियो में कर लेंगे। तो लॉन्ग से स्टार्ट, शॉर्ट से स्टार्ट करते हैं। देखो व्हाट इज सुनामी और explain the effect of global war on glacier. ये क्वेश्चन आपके बोर्ड में ऐसे कैसे आ रखा है।
तो देखो अर्थक्वेक जो होती है अगर सेवन यूनिट से ज्यादा आती है तो उसे डिजास्टर कहते हैं, और ऐसे ही डिजास्टर अर्थक्वेक अगर बॉटम ऑफ सी में आए तो इसे क्या कहेंगे, सुनामी कहेंगे, इसे सेस्मिक सी वेव भी कह सकते हैं। ग्लोबल वार्मिंग का ग्लेशियर पे क्या इफेक्ट होता है, ग्लेशियर पिघलने लगता है। जनरली ग्लेशियर के पिघलने से ही रिवर बनती है, लेकिन अगर ग्लोबल वार्मिंग होगी ग्लेशियर ज़्यादा पिघलेगा, इससे सी लेवल इंक्रीज होगा और उसके आसपास की जो सिटी है वो सबमर्ज्ड हो जाएगी। द्वारका ऐसी ही एक सिटी थी। Write the symptoms of marasmus disease. देखो यहाँ पर अपन एक चीज याद कर लेते हैं कि प्रोटीन की जो डेफिशिएंसी से दो डिजीज होती है, एक क्वाशियोरकोर एक मरेस्मस। क्वाशियोरकोर जो होती है वो अपने सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन डेफिशिएंसी से होती है, जबकि मरेस्मस प्रोटीन और कैलोरी दोनों डेफिशिएंसी से होती है। मतलब मरेस्मस में उस पर्सन को खाना ही नहीं मिल रहा, कार्बोहाइड्रेट की कमी, प्रोटीन की भी कमी, फैट की भी कमी। लेकिन क्वाशियोरकोर के केस में सिर्फ और सिर्फ किसकी कमी होती है, प्रोटीन की। क्वाशियोरकोर के केस में स्वेलन बेली, मतलब जो अपनी टमी जो होती है उसमें स्वेलिंग आ जाती है, ये एक सिम्टम्स होता है, ठीक है। और जबकि मरेस्मस का मेन सिम्टम्स होता है सनकन आइज। तो marasmus is a malnutrition disease in which person suffer from both protein and calorie deficiency. Sunken eye ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट फीचर। और क्वाशियोरकोर से अलग क्या होता है कि क्वाशियोरकोर में भी स्किनी बॉडी होती है, लेकिन उसमें स्टमक में स्वेलिंग होती है, या वो भी पतला ही होता है। बॉडी श्रिंक कर जाती है, वीक होती है, रिटार्डेड ग्रोथ होगी। पोर्टेबल वाटर, पोर्टेबल वाटर किसे कहते हैं, पीने लायक पानी की क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए, तो एनी विजिबल पार्टिकल नहीं होना चाहिए, हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होनी चाहिए, उसकी पीएच सुटेबल होनी चाहिए और उसमें एडिक्वेट अमाउंट में ऑक्सीजन और मिनरल्स होने चाहिए। नेक्स्ट अपने मैच द फॉलोइंग था, तो डॉक्टर सलीम अली जो है वो क्या कहलाता है, bird man of India. Sushruta जो है फादर ऑफ प्लास्टिक सर्जरी, और पंचानन महेश्वरी जो है वो एम्ब्रियोलॉजी से क्या है, जुड़े हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपन चैप्टर फाइव का रिवीजन देखते हैं। तो देखो चैप्टर फाइव और चैप्टर सिक्स जो है वो अपने किसके ऊपर बेस्ड है, इक्वेशन के ऊपर बेस्ड है। तो इसकी एक भी इक्वेशन अपन को छोड़नी नहीं है। डेफिनेशन भले आप भूल जाओ लेकिन इक्वेशन अपन को हर एक करनी है, ठीक है। चैप्टर सिक्स का रिवीजन मैं इसमें नहीं, अगले वीडियो में कराऊंगा। तो चैप्टर फाइव में पहली रिएक्शन तो अपन को याद करनी है एसिड बेस की, HCl और NaOH की रिएक्शन करते हैं, NaCl salt और H2O बनाते हैं, इसको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। एसिड और मेटेलिक ऑक्साइड, एसिड और मेटेलिक ऑक्साइड आपस में रिएक्शन करके सॉल्ट और क्या बना रहे हैं, वाटर, और ये न्यूट्रलाइजेशन के जैसे ही है। तो अगर ये एसिड है तो मेटेलिक ऑक्साइड क्या होंगे, बेस होंगे। आपको एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकते हैं, प्रूफ करो कि मेटेलिक ऑक्साइड बेस होते हैं, तो इस रिएक्शन दे सकते हैं। ठीक ऐसे कैसे नॉन मेटेलिक ऑक्साइड बेस के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट एंड वाटर देते हैं, इसका मतलब नॉन मेटेलिक ऑक्साइड कैसे होते हैं, एसिड होते हैं।
एक सोडियम हाइड्रोक्साइड की प्रिपरेशन रिएक्शन, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड कैसे प्रिपेयर करते हैं अपन, NaCl का क्या कराते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस। इलेक्ट्रोलाइसिस बोले तो क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइसिस में अपन इलेक्ट्रिसिटी पास करके तोड़ते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइसिस। तो NaCl H2O NaOH बनेगा। और इलेक्ट्रोलाइसिस करने के लिए दो एन, इलेक्ट्रोड लेने पड़ते हैं, एनोड और कैथोड। एनोड पे क्या बनता है Cl2, कैथोड पे क्या बनता है H2O। ये आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकते हैं। ब्लीचिंग पाउडर प्रिपरेशन की रिएक्शन, तो ब्लीचिंग पाउडर को कैसे बनाते हैं, स्लेक लाइम और क्लोरीन की रिएक्शन से। स्लेक लाइम क्या होता है, CaOH whole twice, इसकी रिएक्शन करवानी है Cl2 से, तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड और वाटर बनते हैं। और कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड ही क्या है, ब्लीचिंग। एसिड बेस के बारे में देखो, एसिड जो होता है ब्लू को रेड में कन्वर्ट करता है, बेस जो होता है रेड को ब्लू में। एसिड जो होता है H प्लस देते हैं एक्वस सॉल्यूशन में, ये कौन सा कंसेप्ट था, अरेनियस का, और उसके हिसाब से बेस कौन से होते हैं जो OH माइनस देते हैं एक्वस सॉल्यूशन में। ब्रॉन्स्टेड लॉरी का क्या कंसेप्ट है, जो प्रोटॉन डोनर होंगे वो एसिड, प्रोटॉन रिसीवर जो होंगे वो बेस। इलेक्ट्रॉन पेयर रिसीवर कौन से होते हैं, लुईस एसिड, और इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर, यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं करना है, डोनर जो होते हैं वो क्या होंगे, बेस होंगे। स्ट्रॉन्ग एसिड के एग्जाम्पल पूछे तो hydrochloric acid, sulphuric acid, nitric acid. Weak का एग्जाम्पल पूछे तो एसिटिक एसिड, फॉर्मिक एसिड और कार्बोनिक एसिड। स्ट्रॉन्ग बेस का एग्जाम्पल पूछे तो NaOH, KOH, COH whole twice, sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide. Weak base का पूछे तो MgOH whole twice, जिसको क्या कहते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं, और NH4OH, ठीक है। बेकिंग सोडा की प्रिपरेशन रिएक्शन पूछे तो देखो दो रिएक्शन है, एक NaCl, अमोनिया और CO2 से भी है, और एक ये रिएक्शन है जिसमें सोडियम कार्बोनेट, CO2 और H2O। आप वो भी लर्न कर ले अच्छे से, लेकिन ये रिएक्शन इसलिए लिखी क्योंकि ये उल्टी भी वापस काम में आ सकती है। तो सोडियम कार्बोनेट, CO2 और H2O से क्या बनता है, NaHCO3। और अगर आपको पूछे कि NaHCO3 को गर्म करने पर क्या होता है, तो उल्टी डायरेक्शन में रिएक्शन लिख दो। वॉशिंग सोडा प्रिपरेशन में भी ये पहले तो यही रिएक्शन लिखनी है आपको, फिर इसकी टेन एच टू ओ से रिएक्शन कराएंगे तो N A two C O three ten H two O बन जाएगा। पीओपी कैसे बनाते हैं, जिप्सम जो होता है C S O four dot two S two O, उसको थ्री नाइन्टी थ्री केल्विन पे गर्म करते हैं तो क्या बन जाएगा, पीओपी, ठीक है, जो कि क्या होता है C S O four dot half S two. अगर अपन इसको इससे भी ज्यादा गर्म करते हैं थ्री नाइन्टी थ्री से भी, तो ये हाफ मॉलिक्यूल भी निकल जाएगा और पीछे जो बचेगा सिर्फ सी एस ओ फोर, जो कि डेड बर्न प्लास्टर कहलाता है। पीओपी को वाटर के साथ रिएक्शन करने पर क्या होता है, या पीओपी को खुला क्यों नहीं छोड़ना चाहिए, ऐसे करके क्वेश्चन आ सकता है, तो उसमें पीओपी और वाटर की रिएक्शन लिख देनी है, यही रिएक्शन उल्टी डायरेक्शन में लिख देनी है, वापस जिप्सम बन जाएगा। एक पूछता है कि क्रिस्टलाइन वाटर क्या होता है, तो किसी सॉल्ट का फॉर्मूला लिखे, उसमें जो fix number of water molecule है उन्हें क्या कहेंगे, क्रिस्टलाइन वाटर। दो एग्जाम्पल लिखने हैं, एलम और जिप्सम। और भी लिख सकते हैं जिसमें अपन जैसे वॉशिंग सोडा का लिख सकते हैं dot ten S two O, gypsum का लिख सकते हैं, पीओपी का लिख सकते हैं। एक एलम का भी यूज कहाँ करते हैं, वाटर प्यूरिफिकेशन में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, व्हाट इज पीएच। पीएच क्या होती है? तो negative logarithm of concentration of hydrogen ion, इसे क्या कहेंगे? पीएच। फॉर्मूला क्या होगा? Minus log concentration of H plus. इसके ऊपर भी न्यूमेरिकल आते हैं, वो अगले पार्ट में करवा देंगे। Who gave the term pH? pH किसने दी थी? सोरेनसन ने। पीएच में पी क्या होता है? पी पोटेंश या पावर, एच क्या होता है? कंसंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन। एकदम नॉर्मल सा क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी ये बहुत बार आ चुका है और आ भी सकता है। पीएच स्केल क्या होती है? वो स्केल जो पीएच की वैल्यू पे बेस्ड होती है, जो एसिड बेस की स्ट्रेंथ को मेजर करने के लिए यूज की जाती है। इसमें जीरो से लेकर फोर्टीन तक रीडिंग होती है, zero one two three so one ऐसे रीडिंग होगी, ठीक है। अगर सेवन से कम होती है तो एसिड, सेवन से ज़्यादा होती है तो बेस, सेवन आती है तो न्यूट्रल। स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा होगा? जीरो वाला। स्ट्रॉन्गेस्ट बेस कौन सा होगा? फोर्टीन वाला। एग्जाम में आए तो ये स्केल जरूर ड्रॉ करें, इस पर लिख दे जीरो से लेकर फोर्टीन तक, ठीक है। What is the meaning of natural resources? Write the four way of forest conservation. Natural resources क्या होते हैं? Every object received from nature and used by human beings without making any change, उसे नेचुरल रिसोर्सेज कहते हैं। फॉरेस्ट को कंजर्व करने के चार क्या तरीके हो सकते हैं? फॉरेस्ट को ऑप्टिमल लिमिट तक कट करना चाहिए, जितने फॉरेस्ट कट किए हैं उतने वापस लगाने भी चाहिए। ज़्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए डाइवर्स फॉरेस्ट को ओवर यूनिफॉर्म फॉरेस्ट को। एक अपने यहाँ पर ये भी ऐड कर दे कि वाइल्ड लाइफ को क्या करना चाहिए, सेव करना चाहिए। वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट एक दूसरे पे इनडायरेक्टली डिपेंड करते हैं। The rule and regulation of forest conservation must be followed strictly, उन्हें अच्छे से फॉलो करना चाहिए। एक फॉरेस्ट में जो फायर वगैरह होते हैं उनको भी कंट्रोल करना चाहिए। और सोशल फॉरेस्ट्री पे क्या देनी चाहिए, इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। नेक्स्ट है what are the internal tectonic force of earth and explain any force. एक फोर्स अपन को एक्सप्लेन करना है। तो टेक्टोनिक पावर और moulding power that work staying inside, जो अंदर से काम करते हैं और ये जनरली कंस्ट्रक्टिव होते हैं और नई लैंड क्रिएट करते हैं। कौन कौन से आते हैं? वॉल्केनो, अर्थक्वेक, सुनामी, तीन अपनी बुक में एक्सप्लेन कर रखे हैं। तो वॉल्केनो अपन इधर कर लेते हैं। वॉल्केनो क्या होता है? एक्सट्रीमली हीटेड रॉक जो होती है वो मेल्ट हो जाती है, एक मैग्मा चैम्बर बनाती है, उसमें रप्चर से हॉट लावा, एस, गैसेज बाहर निकलती है और इसको अपन क्या कहेंगे? वॉल्केनो। डायग्राम भी बना सकते हो आप इसमें। वॉल्केनो जो होता है अर्थ के वार्म से रिलेटेड होता है। जब टेक्टोनिक प्लेट एक दूसरे के साथ कोलाइड करती है तो हाई टेम्परेचर की वजह से मेल्ट हो जाती है, मैग्मा चैम्बर बनता है, गैस बनती है, गैस बाहर निकलना चाहती है, जिसकी वजह से क्या होता है, लावा वगैरह बाहर निकलता है। डिसएडवांटेज क्या है? जब अपने वॉल्केनो आएंगे तो वह लॉस ऑफ लाइफ होगी, हाई अमाउंट में हीट और पॉल्यूशन भी होगा। लेकिन एडवांटेज क्या है कि इसके साथ साथ मिनरल, सल्फर, बोरिक एसिड ऐसी यूजफुल केमिकल्स भी आते हैं। हॉट वाटर स्प्रिंग बनते हैं, कूल्ड लावा जो होता है वो फर्टाइल सॉइल देता है, ठीक है। नेक्स्ट है write any two disease caused by virus. Virus से होने वाली दो डिजीज, हेपेटाइटिस और फ्लू। जो तंबाकू जो होता है उसमें कौन सा एल्केलॉइड होता है? निकोटाइन। तंबाकू च्यूइंग करने से क्या प्रॉब्लम है? थ्रोट और माउथ कैंसर होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड जो बनती है वो आरबीसी की ऑक्सीजन कैरी कैपेसिटी को क्या करती है? खत्म, और आरबीसी को डेड भी कर सकती है।
नेक्स्ट है write the reason of extinction of wild life. Wild life extinction के कारण क्या है? Destruction of natural habitat, hunting, pollution और कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन वाइल्ड लाइफ और ह्यूमन। एक चीज याद रखनी है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब पास किया गया था? 1972 में। Who is the known as missile man? Give the role of Doctor Panchanan Maheshwari in the field of botany. तो एपीजे अब्दुल कलाम क्या कहलाते हैं? Missile man. अब जो पंचानन महेश्वरी भाई साहब है वो अपने इंडियन बॉटनिस्ट थे, प्लांट एम्ब्रियोलॉजी से रिलेटेड थे, एम्ब्रियोलॉजी और टिश्यू कल्चर पे इन्होंने वर्क किया था और इंडिया की तरफ से इन्होंने रिप्रेजेंट किया बहुत सारे बॉटनी के कॉन्फ्रेंस में और इन्होंने टिश्यू कल्चर और एम्ब्रियोलॉजी में बहुत सारे डेवलपमेंट किए। इसको ऑनर करने के लिए F R S fellow of royal society में इन्हें इलेक्टेड भी किया गया था, ठीक है। What is the name of natural satellite of earth? कौन होता है? मून। कैसे बना था मून? 4.40 मिलियन पहले क्या होता है, एक बहुत बड़ा सा ऑब्जेक्ट जो है अर्थ के साथ आके टकरा गया था और उससे जो डेब्रीज बनी थी वो इकट्ठा होने की वजह से मून बनी। मून की इंपॉर्टेंस क्या है अपने? तो मून की दो इंपॉर्टेंस है। एक तो पहले अर्थ का रोटेशन बहुत फास्ट था, मून के ग्रेविटेशन की वजह से ये स्लो हुआ, जिसकी वजह से अब अर्थ जो है 24 आवर्स में कंप्लीट करती है रोटेशन, पहले ये 6 आवर में था। और टिल्ट हो गया है अर्थ का रोटेशन और जो एक्सिस है, और टिल्ट होने से क्या फायदा होता है? सीजन बनती है, ठीक है। Write the name of pathogen of Nuru disease, कौन सा है? ड्रेकनकुलस मेडियंसिस। ओपियम में दो एल्केलॉइड कौन से होते हैं? मॉर्फिन और कोडीन, ठीक है। गुटखा चबाने से कौन सी डिजीज होती है? सब म्यूकस फाइब्रोसिस, जिसमें जो लॉक हो जाते हैं। अल्कोहल से कौन सी होती है? Fatty liver disease. Write the name of atomic reactor commission under the guidance of Bhabha. Bhabha के अंदर में कौन कौन सी वो रिएक्टर बने? तो अप्सरा, साइरस, जर्लिना, ठीक है। बार्क क्या होता है? तो देखो ए ई ई टी जो था एटॉमिक एनर्जी एस्टेब्लिशमेंट ट्रॉम्बे, इसका नाम चेंज कर दिया गया बाबा के नाम पर, बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटर कर दिया गया। जो है where was the first atomic power plant establish in our country, ये भी आपके बोर्ड में आ रखा क्वेश्चन है। 1963 में एस्टेब्लिश किया गया, कहाँ पर? तारापुर में। ओपियम जो होता है उसका कौन सा पार्ट यूज करते हैं अपन? कैप्सूल यूज करते हैं, मिल्की वाइट लिक्विड निकलता है जो बाद में ड्राई होकर ब्राउन कलर का बन जाता है। Write the use of opium. Opium में मॉर्फिन और कोडीन जो होती है वो पेन किलर के फॉर्म में यूज की जाती है और यही वजह है कि ओपियम की कल्टीवेशन होती है। इस पे आपके क्वेश्चन आ सकता है कि ओपियम की कल्टीवेशन क्यों करते हैं, तो अभी यही आपको कारण लिखना है। ओपियम का साइंटिफिक नेम क्या होता है? पेपेवर सोमिनिफेरम। वेदरिंग क्या होता है? वेदरिंग एक एक्सटर्नल फोर्सेज है जिससे अर्थ की क्रस्ट जो होती है वो जो है स्मॉल पार्टिकल में कन्वर्ट होती है, जिससे क्या बनती है? सॉइल बनती है। अब जब सॉइल बनेगी तो क्या फ़ायदा होगा? सॉइल जो है फर्टाइल भी होगी, इस सॉइल में प्लांटेशन और एग्रीकल्चर कर सकते हैं, और जो है वो एग्रीकल्चर में वो जो चीज़ है सिर्फ ग्रो करवाने के लिए नहीं, बहुत सारे न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड करवाएगी।
Who is the known known as the father of Indian nuclear science? कौन कहलाता है? होमी जहांगीर भाभा, ठीक है। उनके कंट्रीब्यूशन लिखना है कॉस्मिक रे से, ये आपका क्वेश्चन ऐसे कैसे ही बोर्ड में आ रखा है। तो होमी जहांगीर भाभा जो है कॉस्मिक रे और न्यूक्लियर एनर्जी से जुड़े हुए थे, कॉस्मिक रे के लेक्चरर भी थे, ठीक है। कॉस्मिक रे के बारे में लिखा हुआ है, वॉल्टर हिल्टर के साथ में काम भी किया था इन्होंने, मेसॉन की भी डिस्कवरी हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट है explain the law of segregation with example. तो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन जो है मोनोहाइब्रिड पे बेस्ड है, ये सेकंड लॉ है। जब गैमिट बनते हैं, देखो अपन को एक्सप्लेन भी करना है एग्जाम्पल, तो टॉल और ड्राफ्ट के बीच में क्रॉस करा है, टॉल बना, अब टॉल में ये दोनों एलील साथ में, लेकिन जब गैमिट बनेंगे तो ये दोनों एलील अलग-अलग चले जाएंगे, इसको ही कहते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। और क्योंकि हर गैमिट जो होता है वो प्योर होता है, इसलिए law of purity of gamete भी कहते हैं इसे। Which medicine is obtained from Bristol bitter and write the use of it. कौन सी मेडिसिन ब्लिस्टर बीटर से यूज, अ, मतलब निकालते हैं? तो कैंथरेडिन मिलती है जो हेयर फॉल को कम करती है। फ्रूट की डेफिनेशन लिखनी है, फर्टिलाइज्ड ओवरी को क्या कहते हैं? Fruit. Which plant is known as king of pulses and write its scientific name. तो ग्राम कहलाता है साइसर एरिएंटिनम। ये भी आपके बोर्ड में आ रखा क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट आधे से ज्यादा क्वेश्चन तो बोर्ड में आ रखे हैं आपके। टेस्ट क्रॉस क्या होता है? तो cross between F one generation and homozygous recessive parent, उसे क्या कहते हैं? Test cross. Capital T small T का क्रॉस स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ कराएंगे, अगर कैपिटल टी कैपिटल टी के साथ करा दे तो आउट क्रॉस, ठीक है। ये क्रॉस बना देना है, फिनोटाइप जीनोटाइप लिख देना है। अरेनियस कंसेप्ट से एसिड बेस क्या होता है? तो देखो अरेनियस कंसेप्ट के हिसाब से वो चीज जो एक्वस सॉल्यूशन में H plus दे उसे एसिड और OH माइनस दे उसे बेस। जब आप रिएक्शन लिखो तो ब्रैकेट में एक्वस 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 जरूर लिखें। नेक्स्ट है define the refractive index and its type. देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, दो डेफिनेशन लिख सकते हैं, velocity of light in two different medium और स्नेल के लॉ से रेशियो ऑफ साइन आई और साइन are का रेशियो क्या कहलाता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। अब ये दो तरीके से डिफाइन होता है, एब्सोल्यूट और रिलेटिव। एब्सोल्यूट में अपन हर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैक्यूम के रेस्पेक्ट में निकालते हैं और रिलेटिव में दो मीडियम का निकाला जाता है। तो ratio of velocity of light in vacuum और मीडियम वो तो कहलाता है एब्सोल्यूट, और ratio of velocity of light in two different medium वो क्या कहलाता है, रिलेटिव, ठीक है। अब देखो एब्सोल्यूट जब होता है तो सी अपॉन वी वन, ठीक है, सेकंड मीडियम का निकालना तो C upon V two. Relative ऐसे निकाल ले जाते हैं कि फर्स्ट का सेकंड के रेस्पेक्ट में तो mu one upon mu two, second का फर्स्ट के रेस्पेक्ट में तो mu two upon mu one. ये तो इसी ऑर्डर में लिखना है और वेलोसिटी जो है उल्टा लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट है the sun is visible little before the actual sunrise and little bit after the actual sunset. तो सनराइज से पहले होता है इसे एडवांस सनराइज कहते हैं, और सनसेट के बाद में भी सन दिखता है इसे डिलेड सनसेट कहते हैं। और ये दोनों रिफ्रैक्शन की वजह से होता है। कहाँ से हो रहा है रिफ्रैक्शन? अर्थ के चारों तरफ ये जो लेयर है वो ऊपर की तरफ रेयर होती है और अर्थ के नज़दीक की तरफ डेंस होती है, तो लाइट बेंड करती है जिससे वर्चुअल पोजीशन मिलती है सन की।
पेंसिल जो होती है वो पानी में इमर्स करने पर वो मुड़ी हुई दिखाई देती है, क्यों? क्योंकि पेंसिल की टिप से जो लाइट आ रही है वो डेंस से रेयर में जा रही है, तो अवे फ्रॉम नॉर्मल जाती है, जिसकी वजह से एक नई पोजीशन आ जाती है और इस पोजीशन की वजह से अपन को पेंसिल मुड़ी हुई दिखाई देती है। ये इसकी थ्योरी भी लिख सकते हैं आप, अच्छे से इनको तैयार कर सकते हैं, मैंने आंसर भी लिखे हैं सबके। नेक्स्ट है what is the law of dominance है, write the two importance of Mendelism. Law of dominance क्या होता है कि जैसे अपन टॉल और ड्राफ्ट ये दो कॉन्ट्रास्टिंग करेक्टर थे, इनके बीच में क्रॉस करवाते हैं तो एफ वन जनरेशन में सिर्फ एक ही करेक्टर आता है, जो करेक्टर आएगा उसे डोमिनेंट कहेंगे, जो नहीं आएगा उसे रिसेसिव, इसे लॉ ऑफ डोमिनेंस कहते हैं। इंपॉर्टेंस एक तो ये याद रखना है कि मेंडल का लॉ जो था सेग्रीगेशन, उसे जीन का कंसेप्ट मिला, और ये क्वेश्चन भी आपके अलग से पूछा जा सकता है। और एक ब्रांच ऑफ साइंस है जो कि डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन बींग्स के बारे में स्टडी करती है, जिसे यूजेनिक्स कहते हैं, जो मेंडल के लॉ पे बेस्ड है। एक जो है मेंडल के लॉ से डिजीज रेजिस्टेंस और इंप्रूव वैरायटी भी अपन क्या करा सकते हैं, ग्रो करवा सकते हैं। पहले दो पॉइंट पे फिर रिपीट कर रहा हूं, इन दो पे अलग से क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा क्वेश्चन होगा दूसरे पॉइंट का यूजेनिक्स क्या होता है, और पहले पॉइंट पे क्वेश्चन होगा कि किस लॉ से अपन को जीन का कंसेप्ट पता चलता है, तो second law, law of segregation से। Write the two improve variety of maize, rice and wheat. तो मेज की होती है विजय, शक्ति, रतन, ये बोर्ड में आ रखा क्वेश्चन है, फिर आ सकता है। राइस की बासमती, स्वर्णदाना, जया, रत्ना और सोना। वीट की कौन सी होती है, सोनालिका, कल्याण सोना, सरबती, सोनारा। एक क्वेश्चन था कि क्यूनिन कहाँ से ऑब्टेन करते हैं, तो क्यूनिन जो होता है वो सिनकोना ऑफिसिनेलिस जो होता है उसकी स्टेम की बार्क से ऑब्टेन करते हैं, मलेरिया के ट्रीटमेंट में यूज की जाती है। नेक्स्ट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, draw the label diagram of. अब इसको कैसे भी पूछ सकता है, ऐसे भी पूछ सकते हैं, एसिड मेटल की रिएक्शन वाले जो रिएक्शन होती है उसका एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट का डायग्राम बनाओ। और जैसे मैंने क्वेश्चन दिया है कि हाइड्रोजन गैस प्रिपरेशन का डायग्राम बनाओ, क्योंकि एसिड और मेटल आपस में रिएक्शन क्या कर, कर, करके क्या बनाते हैं, हाइड्रोजन गैस ही बनाते हैं। तो ये डायग्राम आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। ये रिएक्शन याद रखनी है, Z N plus S two S O four, Z N S O four plus S two. यहाँ से जो हाइड्रोजन गैस निकलती है वो उसके ऊपर बर्निंग कैंडल ले जाने पर पॉप साउंड आता है जो कंफर्म करती है कि हाइड्रोजन गैस है। ये भी कभी कभी अलग से क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपने कंफर्म कैसे किया हाइड्रोजन गैस है, तो क्या लिखेंगे कि भाई उसके ऊपर बर्निंग कैंडल लेके गए, पॉप साउंड आए जो हाइड्रोजन गैस को कंफर्म किया। Write the type of nitrogenous waste with example. तो अमोनिया हो सकता है, ऐसे जानवर अमोनोटेलिक कहलाते हैं, यूरिया हो सकता है यूरियोटेलिक कहलाते हैं, यूरिक एसिड हो सकता है यूरिकोटेलिक कहलाते हैं। अमोनोटेलिक के लिए पानी ज़्यादा चाहिए तो bony fish, amphibians, aquatic insect. Urea के लिए मीडियम चाहिए तो मैमल्स और सी फिशेज। और यूरिक एसिड बहुत ही कम पानी रिक्वायर्ड होता है तो बर्ड्स, रेप्टाइल्स और इंसेक्ट।
Write the name and usage of two strong acid two weak acid. तो स्ट्रॉन्ग एसिड में एक तो HCl और HNO3 का लिखना है, मैंने तीन लिख दिए। HCl का यूज कहाँ करते हैं? बॉयलर, सिंक और सैनिटरी को क्लीन करने के लिए। HNO3 का यूज कहाँ करते हैं अपन? फर्टिलाइजर, जो गोल्ड वगैरह जो होता है, सिल्वर ऑर्नामेंट्स, इसको क्लीन करने में। H2SO4 का यूज कहाँ करते हैं? कार, बैटरी, इनमें अपन यूज करते हैं। इंडस्ट्री में भी यूज करते हैं। क्वेश्चन आता है कि इंडस्ट्रियल जो मेजरमेंट है वो किस एसिड के कंजप्शन पे बेस्ड होता है, तो H2SO4। Strong base क्या होते हैं? तो देखो स्ट्रॉन्ग बेस में NaOH, COH, whole twice का लिख सकते हैं। NaOH soap, detergent, paper, textile industry में यूज होता है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो होता है सॉइल की एसिडिटी हटाने के लिए यूज किया जाता है, व्हाइट वॉश के लिए यूज किया जाता है और इंसेक्टिसाइड के कंपोनेंट के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट है write a short notes on apiculture. तो हनी बी का कल्चर बी वैक्स और जो अपने हनी तथा अपने पॉलिनेशन को इंक्रीज करने के लिए किया जाता है उसे अपन क्या कहते हैं? एपीकल्चर या बी कीपिंग भी कहते हैं। ओल्ड मेथड में छत्तों को ख़त्म करके, बी हाइव को ख़त्म करके, ख़राब करके बी वो हनी हनी बी से वैक्स निकाला जाता था और हनी निकाला जाता था। मॉडर्न मेथड में आर्टिफिशियल बी हाइव यूज करते हैं। इंपॉर्टेंस क्या है? एक तो हनी मिलता है जो कि हाईली न्यूट्रिटिव फूड है, मेडिसिन की तरह और फूड के प्रिजर्वेटिव की तरह भी यूज कर सकते हैं और पॉलिनेशन को भी ये इंक्रीज करता है। नेक्स्ट है write a short notes on earthquake. तो अर्थक्वेक एक इंटरनल टेक्टोनिक फोर्स का एग्जांपल है। सेकिंग होती है, वाइब्रेशन होने लगते हैं अर्थ में। जिस जगह से वाइब्रेशन स्टार्ट होते हैं उन्हें एपिसेंटर कहते हैं। एपिसेंटर से कितनी दूर पे कोई जगह है और एपिसेंटर पे कितनी इंटेंसिटी का अर्थक्वेक आया वो डिफाइन करता है कि अर्थक्वेक कैसा होगा। अब अर्थक्वेक की इंटेंसिटी को कैसे मेजर करते हैं? सेस्मोग्राफ से, और किस स्केल में? रिचर स्केल में। ये दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगर पूछे कि उस इंस्ट्रूमेंट का नाम बताओ जिससे अपन अर्थक्वेक को मेजर करते हैं तो सेस्मोग्राफ, और उस स्केल का नाम बताओ जिसमें मेजर की जाती है इंटेंसिटी तो रिचर स्केल। अगर ये 2.5 से कम आती है तो अपन को फील ही नहीं होंगे, 2.5 से 4 तक होंगे तो हल्के फुल्के झटके होंगे, 5.5 के आएंगे तो स्ट्रॉन्ग, 6 से 7 के बीच में तो डिस्ट्रक्टिव और 7 से ऊपर होने पे डिजास्टर्स। कारण क्या होता है अर्थक्वेक आने का? एक तो जो होता है नेचुरल इम्बैलेंस होने लगता है टेक्टोनिक प्लेट के बीच में, और मैन मेड एक्सप्लोजन भी क्या कर सकते हैं, अर्थक्वेक क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने write the component of social forestry. तो देखो सोशल फॉरेस्ट्री जो होती है एक तरीके से अपने फॉरेस्ट को बचाने का एक तरीका है जिसमें गवर्नमेंट और आम आदमी और जो पब्लिक वगैरह होती है वो सब मिलकर क्या करती है, जहाँ पर भी जगह मिले वहाँ पर क्या करती है, पेड़ लगाती है। इसके तीन कंपोनेंट होते हैं, agro forestry, plantation by people on public land और प्लांटेशन बाय गवर्नमेंट ऑन जो भी जगह पर मिले वहाँ पर।
Draw the label diagram of antibody, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डायग्राम मैंने बनाया नहीं, आप यहाँ पर अच्छे से प्रिपेयर कर ले। डायग्राम में दो लॉन्ग चेन होगी, दो शॉर्ट चेन होगी, वेरिएबल पार्ट ऊपर वाला, नीचे वाला कांस्टेंट पार्ट, हिंज रीजन, ये सब अच्छे से आप डायग्राम देखकर, अगर आप ये फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो आप वीडियो देखकर या वीडियो से मैं सजेस्ट करूंगा, बुक में सही ढंग से नहीं है अपने डायग्राम, तो आप वीडियो से अच्छे से देखकर जो चैप्टर नंबर फोर है अपने इम्यूनिटी वाले में, उसमें डायग्राम दे रखा है, वहाँ से अच्छे से तैयार कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है चिपको मूवमेंट। तो ये non violent social and ecological movement था जो फॉरेस्ट के प्रोटेक्शन के लिए दिया गया था। जो पीपल जो होते थे वो क्या करते थे, ट्री को हग करते थे, चाहे वो खुद की जान दे देते थे लेकिन ट्री को कट नहीं होने देते थे। ऐसा मूवमेंट सबसे पहले खेजड़ली विलेज जोधपुर से स्टार्ट हुआ था, जहाँ 363 मैन, वुमन और चिल्ड्रन ने सेक्रीफाइस की अपनी लाइफ, और अमृता देवी विश्नोई जो है वो लीडर थी, ठीक है। सुंदरलाल बहुगुणा ने ये एक्सटेंड किया चिपको मूवमेंट। और ऐसा ही एक मूवमेंट जो है वो कर्नाटक में भी देखने को मिला, जिसे एपिको मूवमेंट कहते हैं। एपिको का भी मतलब चिपकना ही होता है। अब ये खेजड़ली वाला जो है ये आप डिटेल में भी तैयार कर सकते हैं कि वह राजा आया था, उसने लकड़ी तोड़ने के लिए भेजा था, फिर जंगल गए, वो काटने लगे थे, फिर ये अमृता देवी और जो लोग थे वो ट्री को गले लगा के खड़े हो गए, काटने नहीं दिया, ठीक है, चाहे उनकी जान चली गई फिर भी। ये सब आप डिटेल में भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है व्हाट इज जूम फार्मिंग और why it is a bad practice. तो जूम फार्मिंग में क्या करते हैं लोग, एक पर्टिकुलर जगह का फ्लोरा बिल्कुल जला देते हैं, फिर वहाँ खेती बाड़ी करते हैं। राख जो होती है वो सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ा देती है, तो वहाँ आराम से फार्मिंग हो सकती है। एक बार जब सॉइल की फर्टिलिटी वापस डिक्रीज होने लगेगी तो वो किसी और जगह पर मूव कर जाएंगे और वहाँ पर भी ये का ये मेथड करेंगे। ट्राइबल पीपल नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, असम में यही मेथड क्या करते हैं वो फॉलो करते हैं। जूम कल्टीवेशन एक खराब प्रोसीजर है क्योंकि इससे डिफॉरेस्टेशन बढ़ता है और फॉरेस्ट के नंबर घटेंगे, तो ये बैड प्रैक्टिस है। इंटीग्रेटेड वाटर मैनेजमेंट क्या होता है, तो इसमें क्या करते हैं, human activity, natural resources, watershed area पर मैनेज किए जाते हैं ताकि सोशल, इकोनॉमिक और एनवायरमेंटल इशू को सॉल्व किया जाए। वाटर शेड क्या होता है, ऐसी जगह जहां पर पानी का बहाव एक ही पॉइंट की तरफ हो, उसे क्या कहते हैं, watershed. Watershed is a geographical unit, a land whose water flow towards one point. Watershed management में क्या होता है, कंजर्वेशन ऑफ सॉइल की जाती है, ह्यूमिडिटी का ख्याल रखा जाता है, फ्लड कंट्रोल किया जाता है, वाटर स्टोर किया जाता है, प्लांटेशन करवाया जाता है, टूरिज्म का ध्यान रखते हैं, फॉरेस्ट के नंबर को बढ़ाया जाता है, पॉल्यूशन को कंट्रोल किया जाता है। ऑर्गन डोनेशन डे कब मनाते हैं, थर्टीन अगस्त को। अगर पूछे कि उन पर्सन के नाम बताओ जो रिसेंटली ऑर्गन डोनेट किए, तो साध्वी रितंबरा और गौतम गंभीर। इरिथ्रोब्लास्टोफाइटलिस क्या होती है, तो देखो ये भी एक क्वेश्चन हो सकता है कि किसका एग्जाम्पल है, तो ये आर एच इनकम्पेटिबिलिटी का एग्जाम्पल है। कब होता है, जब मदर आर एच नेगेटिव हो, बच्चा जो होता है आर एच पॉजिटिव हो, तो फर्स्ट प्रेगनेंसी के दौरान माँ की बॉडी में आर एच एंटीबॉडी बन जाते हैं।
अब जब सेकंड प्रेगनेंसी होगी तो ये आर एच एंटीबॉडी जो है फीटस की आरबीसी को खराब खराब कर देगी, जिससे फीटस सेकंड प्रेगनेंसी के समय माँ के अंदर ही मर जाएगा। इलाज क्या है? रोगम की इंजेक्शन लगाते हैं, मैं आगे लिखवा चुका हूँ। एक क्लास जाते जाते अपन क्या करते हैं, चैप्टर नंबर ट्वेल्व का जो है अपन शॉर्ट सा एक कुछ देखते हैं। तो नेचुरल रिसोर्सेज जो होते हैं वो डेवलपमेंट के बेसिस पे दो तरह के होते हैं, एक्चुअल जो अभी है, पॉसिबल जिन्हें अपन फ्यूचर में यूज कर सकते हैं। एक्चुअल में एग्जांपल कोल, पॉसिबल में यूरेनियम। बेस्ड ऑफ ओरिजिन, अगर लिविंग थिंग से ऑब्टेन किए नेचुरल रिसोर्सेज तो बायोटिक, नॉन लिविंग थिंग से किए तो एबायोटिक। बायोटिक में प्लांट, एनिमल, ह्यूमन और एबायोटिक में एयर, सॉइल और लाइट। डिस्ट्रीब्यूशन के बेसिस पे क्या हर जगह अवेलेबल है, तो एयर और वाटर जैसे तो वो यूनिवर्सल कहलाएंगे। किसी एक पर्टिकुलर जगह पर ही अवेलेबल है जैसे कॉपर, आयरन और वगैरह तो वो लोकल में आएंगे, ठीक है। रिन्यूएबल क्या होते हैं, ऐसे जिन्हें बार बार प्रोड्यूस किया जा सकता है, स्टॉक अनलिमिटेड होते हैं, कभी ख़त्म नहीं होंगे, जल्दी जल्दी बन जाएंगे, अगेन एंड अगेन यूज कर सकते हैं। सोलर, विंड एनर्जी, ये रिन्यूएबल में आ जाएंगे। जिसके स्टॉक लिमिटेड है, जिन्हें जल्दी प्रोड्यूस नहीं कर सकते या फिर बनते ही नहीं है वापस में, उन्हें अपन क्या कहेंगे, नॉन रिन्यूएबल। इसमें कोल और पेट्रोलियम आएंगे। एक आपको सेंचुरी सारी लर्न करनी है, सेंचुरी में बोर्ड से रिलेटेड खूब क्वेश्चन आते हैं तो सारी सेंचुरी लर्न करनी है। नागार्जुन आंध्र प्रदेश में, हजारीबाग प्राणी विहार बिहार में, ठीक है। नाल सरोवर प्राणी विहार, ये आपकी हो सकता है गवर्नमेंट इंग्लिश मीडियम में थोड़ा आगे पीछे है, मैंने भी एक बार वीडियो में लिखवा दिया था, मैंने बाद में करेक्ट करवाया था, अगर अभी तक आपने नहीं किया तो करेक्ट कर लीजिए। नाल सरोवर प्राणी विहार जो है गुजरात में, मनाली जो है सेंचुरी वो हिमाचल प्रदेश में, चंद्रप्रभा जो है उत्तर प्रदेश में, केदारनाथ जो है उत्तरांचल में। अब राजस्थान की बात करते हैं। राजस्थान में जगह के साथ साथ वो एनिमल भी याद रखना है। सरिस्का में अलवर में यहाँ पर हिरन का और गोडावन का किया जाता है, ठीक है, कंजर्वेशन। दर्रा कोटा में पैंथर के लिए, माउंट आबू सिरोही में wild cock, Tal Chhapar Churu black deer, Jawahar Sagar Kota alligator, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सीता माता, ये भी आपके बुक के पीछे दे रखा है, बोर्ड में भी आ रखा है। प्रतापगढ़ फ्लाइंग स्क्वेरल्स होती है। केला देवी यहाँ पर करौली भी, यहाँ पर भालू का किया जाता है कंजर्वेशन। और नाहरगढ़ जयपुर में फॉक्स और पैंथर का किया जाता है। इसी के साथ आज का वीडियो अपन एंड करते हैं। अगले वीडियो में अपन न्यूमेरिकल जो कुछ चैप्टर अपने जैसे चैप्टर नंबर टू और चैप्टर नंबर सिक्स के बारे में क्वेश्चन नहीं किए वो करेंगे, और कुछ और चैप्टर के अपन ऐसे चार्ट करेंगे। आप मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए ये चार्ट आपके लिए कितने हेल्पफुल है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक आप इसको अच्छे से तैयार कर लें। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, ये दो चैप दो वीडियो आप अच्छे से देखकर, थोड़े बड़े हैं लेकिन आप एग्जाम में इन दो वीडियो से अच्छे से रिवीजन भी कर पाएंगे, और इन्हीं वीडियो को देखकर आप कम से कम कम से कम 80 टू 85 स्कोर कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले चैप्टर, अगला जो वीडियो बनाएंगे उसमें। तब तक आप सब लोग खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.